तो दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्या सर mutual fund में डाला गया पैसा जीरो हो सकता है, हमारा जो प्रिंसिपल है वो जीरो हो सकता है या नहीं। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बिल्कुल लाइव बताऊंगा दोस्तों, बिल्कुल प्रैक्टिकल आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों मैंने कुछ टाइम पहले दोस्तों ऑलमोस्ट दोस्तों मैंने एक साल पहले एक इन्वेस्टमेंट करा था mutual fund के अंदर, इन्वेस्टमेंट करा था एसआईपी के रूप में। दोस्तों जो वो एसआईपी थे उस पर रेगुलर बेस में मैं वो गलती करते गया। गलती क्यों करी दोस्तों मैंने जानबूझ के, जिससे मैं इजीली आपको प्रैक्टिकल बता सकूं कि एक्चुअल में प्रिंसिपल जीरो होता है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि mutual fund से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो सिंपली दोस्तों हम चलेंगे हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर, देन आपको बिल्कुल कंप्लीट बताऊंगा कि क्या वो गलती है। तो सिंपली दोस्तों साइड में आपको मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी, हम चलेंगे हमारी ग्रो एप्लीकेशन में। सिंपली इसमें मैं मेरा पिन एंटर करूंगा। जैसे ही मैं मेरा पिन एंटर करूंगा तो सिंपली मैं चलूंगा डैशबोर्ड में, क्योंकि मैंने इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी कर रखा है। तो सिंपली डैशबोर्ड में क्लिक करेंगे दोस्तों, नीचे नीचे करूंगा, यहाँ पे देख लीजिए फंड है एक H D F C flexi cap fund. Simple इस पर क्लिक करूंगा, डिटेल्स पे क्लिक करूंगा। अब जैसे ही मैं डिटेल्स पे क्लिक करूंगा तो दोस्तों यहाँ पे पहले ये चीज़ देखो आप कि इसमें दोस्तों इन्वेस्टमेंट की डेट कितनी शो हो रही है। पहले ये देखो इन्वेस्टेड अमाउंट कितना है आपका, सौ रुपये। कितने रुपए की एसआईपी कर रखी है मैंने यहाँ पे, सौ रुपये की। अभी सौ रुपये की एसआईपी सिर्फ इसलिए कर रखी है जिससे मुझे ज़्यादा लॉस नहीं हो, क्योंकि मुझे सिर्फ आपको प्रैक्टिकल करके बताना है। क्लियर है। अब मैं इसको नीचे करता हूँ, स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए एसआईपी स्टार्ट कब करी है मैंने, 18 जनवरी 2023 को। ठीक है, देख लीजिए जनवरी, फरवरी, मार्च। ठीक है, मैंने कंप्लीट क्या करा है दोस्तों, जनवरी को मेरी जो एसआईपी थी वो स्टार्ट करी थी। सिंपली वापस से चलते हैं स्क्रीन पे, अब थोड़ा बैक जाते हैं, लेकिन यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों H D F C flexi cap के आगे कितने रुपए दिखाई दे रहे हैं अभी आपको, एक सौ एक रुपये। अब आप बोलोगे कि सर जनवरी जनवरी 2023 में आपने एसआईपी स्टार्ट करी और अभी 24 चल रहा है जनवरी का, तो सर एक सौ एक रुपये क्यों है? क्योंकि दोस्तों मैंने वही गलती करी है, वही मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि प्रिंसिपल जीरो होता है। अब दोस्तों ये चीज़ मानो, अगर मैंने 12 महीने तक एसआईपी चलाई तो कितना इन्वेस्ट कर दिया मैंने टोटल इसमें बारह सौ रुपये। ठीक है, बारह सौ रुपये इन्वेस्ट करने के बाद भी मुझे एक्चुअल में वैल्यू कितनी मिल रही है, सौ रुपये की। क्यों मिल रही है? क्योंकि दोस्तों यही बताना है। अब क्या होता है दोस्तों, mutual fund में आपने देखा होगा एक ऑप्शन होता है रिडीम का। ठीक है, जैसे मान लीजिए आज आपने mutual fund में इन्वेस्टमेंट करा, mutual fund में आपके पचास हज़ार रुपये पड़े, अब आपको रिक्वायरमेंट है पाँच हज़ार रुपये की, तो पाँच हज़ार रुपये आप क्या करोगे, रिडीम कर लोगे। तो पाँच हज़ार रिडीम करो तो कितने बचे आपके पास, पैंतालीस पैंतालीस हज़ार रुपये।
क्लियर है? ये कंप्लीट दोस्तों क्या है, एक फैसिलिटी है कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट में से आप कुछ पैसा निकाल सकते हो। mutual fund आपको ये सुविधा देता है। लेकिन इस सुविधा में क्या करते हैं दोस्तों लोग बाग, जैसे मान लीजिए मैंने एसआईपी चलाई थी सौ रुपये की, ठीक है। अब क्या हुआ दोस्तों, रेगुलर बेस पे मुझे जो प्रॉफिट मिला, जैसे मान लीजिए मैंने सौ, पहले मैंने सौ रुपये इन्वेस्ट करे, मुझे इस पर बीस रुपये इंटरेस्ट मिला, ठीक है। ऐसे करके दोस्तों क्या हुआ, जैसे मान लीजिए छः महीने तक मेरे कितने छः सौ रुपये जुड़ गए। अब इस पर मुझे मान लीजिए इंटरेस्ट मिला दो सौ रुपये, दो सौ रुपये इंटरेस्ट मिला, तो मैंने क्या करा दोस्तों, जो ये दो सौ रुपये है ना, जो मेरा प्रॉफिट था ना, वो बुक कर लिया, दो सौ रुपये रिडीम कर लिए। कहने का मतलब है जितना मुझे रिटर्न मिलते गया वो रिटर्न क्या करता गया, मैं mutual fund से निकालते गया, मेरे बैंक अकाउंट में लेते गया। लेकिन आप सोच रहे हो कि सर आपने तो रिटर्न निकाला है लेकिन जमा तो बारह सौ रुपये कर रहे हैं ना, तो ये सौ रुपये क्यों है? तो दोस्तों क्या हुआ, मैंने रिटर्न तो बुक करते गया, रिटर्न बुक करते गया, वो मेरे बैंक अकाउंट में आता गया, मैं रिडीम करता गया। लेकिन दोस्तों जब जब मार्केट डाउन गया, जब जब मार्केट डाउन गया तो क्या हुआ, फंड का जो लॉस हुआ वो उसने किसमें से कवर करा, वो जितना भी मैंने इन्वेस्टमेंट कर रखा था बारह सौ रुपये में से। देखो जितना भी रिटर्न मिला वो तो मैं रेगुलर बेस पे निकालता गया, लेकिन लेकिन जब जब मार्केट डाउन गया ना, तो दोस्तों जो भी लॉस हुआ, जो भी पैसा कम हुआ, वो किस वैल्यू में से हुआ, बारह सौ की वैल्यू में से, जो मैंने पैसा जमा कराया था। इसीलिए दोस्तों यहाँ पे कितनी वैल्यू देखने को मिल रही है आपको, एक से एक रुपये। समझ रहे हो? कहने का मतलब ये है दोस्तों, mutual fund में क्या होता है, कंपाउंडिंग मिलती है, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप आपका जो प्रॉफिट है रेगुलर बेस पे बुक करते जाते हो तो पहली चीज तो कंपाउंडिंग देखने को मिलेगी नहीं। अगर वो फंड नेगेटिव जाता है तो आपने जो पैसा इन्वेस्ट कर रखा है ना वो भी धीरे धीरे कम होता जाएगा, क्योंकि इसी में से कटेगा फिर पैसा अगर जब मार्केट डाउन जाएगा तो। तो ऐसे ही दोस्तों ये कंडीशन है कि देख लीजिए बारह सौ रुपये जमा करने के बाद भी मेरे कितने बचे, एक सौ एक रुपये, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मैं रेगुलर बेस में मेरा जो प्रॉफिट था उसको रिडीम करता गया, प्रॉफिट को बुक करता गया। तो दोस्तों मैंने एक्चुअल में आपको बता दिया कि प्रिंसिपल जीरो हो सकता है अगर आप ये गलती करोगे तो। mutual fund की दोस्तों ये बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि अगर ये गलती करते हो तो दोस्तों mutual fund आपके लिए नहीं है, क्योंकि mutual fund में ना तो आप कंपाउंडिंग का फायदा उठा सकोगे और ना ही दोस्तों आप पैसा जोड़ सकोगे। आपने जितना भी पैसा इन्वेस्ट कर रखा है ना उसकी वैल्यू भी एक ना एक दिन जीरो हो जाएगी, ये बिल्कुल फैक्ट बात है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में जो शाम को आठ बजे मिलेगी। जय श्री श्याम दोस्तों।